तो चलिए इसके एक्जाम्प्ल्स करते हैं सब्सक्राइस करने से पहले भी 6.5 लगाने से पहले तीन-चार एक्जाम्प्ल्स हैं तो यह एक्जाम्प्ल लिखते एक्जाम्प्ल नंबर 10 लिखाएं फिगर 6.48 वो बाजू में बनी हुए फिगर एंगल ACB 90 डिग्री यह जो ACB मतलब यह एंगल हमारा कितना है 90 डिग्री एंड CD प्रपेंडिकुलर टो AB CD प्रपेंडिकुलर टो AB 90 डिग्राम में दीख भी रहा है प्रूफ दैट BC स्क्वाइर BC स्क्वाइर अपान AC स्क्वाइर इस एकल टो BD अपान AD क्या यह प्रूफ कर सकते हैं हम लोग तो कैसे करे हैं कि मालूम है कि तीनों ट्रेंगल आपस में सिम्लर होते हैं यह देखें तो यहां पर आप देखें क्योंकि यह ट्रेंगल है ना ACD ACD इस सिम्लर टू A B C corresponding vertices पकड़िएगा देखें यह A से A है तो एक तो common हो गया ट्रेंगल ACD लिखा आपने तो corresponding कौन सा आया इसमें ABC में A वाला A से बन गया और C 90 दा सुरी ACD लिखें A CD D is 90 तो इसमें 90 वाला कौन आएगा इस सा C वाला ABC बन गया गया इसम्लिख समझ पाएं कैसे लिखें तो यह ACD is similar to ABC अब यहां पर ratio लिख लो AC upon AB is equal to AD upon AC यह हुआ AC upon AB और यह हुआ AD upon AC और इसको cross multiply कर लिजे आप तो आगया AC square square to AB into AD है ना महेंग अब आजाएगे दूसरे वाले triangle में BCD में तो BCD दिर वाला है triangle 1 triangle 2 और तीसरा triangle पूरा बढ़ा वाला ऐसा समझ लो तो दूसरे का तीसरे से रिष्ट हम जानते थे similar triangle होते हैं अब vertices ऐसी पकड़नी है कि हमारे पास AC square आ चुका BC square जैसा मिल जाए कुछ तो यहाँ पर आगए BCD तो यहाँ पर लिखा triangle BCD तो similar किसके बनेगा अब देखें D वाला 90 था तो 90 वाल में ABC में क्या होता है C वाला तो अंत में आगए 90 A ठीक और B एंगिल दोनों में common है तो शुरुआत क्यों हो जाए कि B से बचा A तो यह तो बीच में रहना है किनेक्ट कर पाए हो यह D वाला 90 था यह C वाला 90 है यह B दोनों में common आ रहे हैं इसलिक साती रहने वाले जो ट्रेंगल लेके चले हैं ठी अब इसमें ratio लेते हैं BC upon BA और यहां लिया BD पहला हो तीसरा तो BC पहला हो तीसरा अब cross multiply कर दीजे ऐसा ऐसा क्यों ले रहे हैं को कि ह यहां पर BC square चाहिए औरना कुछ भी ले सकते मना ही नहीं है लेकिन वो जो चाहिए वो लेंगे तब ही काम बनेगा तो यहां वैलू होगी BC square is equal to BA into BD अब यहां पर दूनों का ratio निकाल दो तो BC square upon AC square यह BA into BD यह और AB into AD और यहां पर दिखिए value क्या बन गई कौन से कटा BA और AB यह दुनों कट गए और यह आगे BD upon AD और यही proof नदाब आप ध्यान लखेगा triangles में examples बहुत important हैं examination में कूछ पूछे जाता है असान है लिकिन सही समय पर click होना ज़रूरी है उसके लिए क्या होता आपकी practice समझ में तो आ गया है आपको लग भी रह हो लेकिन जब करने की बारी आएगी तो कर वही बच्चे पाएंगे जिनकी practice होगी simple as world cup का final समझ लो आपको short खेल नहीं आती है लेकिन उस मौके पे खेल पाएंगे कि नहीं वर्टकप जीतना है तो उस particular दिन पर one day अच्छा खिलना पड़ेगा न आप होंगे अपने बहुत बड़े खिलाड़ी उस दिन जी रूप आउल हो गया खिल गतम हो गया तो उन तीन गंटों में अड़ बढ़ा आ गया ध्यान नहीं है तो बाद में लौट के कहते हैं रही आपल का एघ्लडर इस प्लेज अगेंस वाल समझ लीजे एक वाल है दिवाल और एक लैडर आप ऐसे लगाते हैं लैडर मितलब सीडी सीडी को ऐसे लगाते हैं अगेंस वाल तो सच आइस फुट इस अट इस पूट पाइपग यहां से लेकर यहां तक कितना हिस्सा है 2.45 म ABC नाम देते हैं इसको, ठीक, from the wall and its top reaches a window 6 meter above the ground, ये इससे कितना है, 6 meter AB, find the length of the ladder, ये तो बच्चों वाला सवाल होगे, ये आपको find करना है AC, तो simply हम pythagoras apply कर देंगे, इसमें, तो AC square is equal to AB square plus BC square, तो AB आ गया 6 का square, और BC आ गया 2.5 का square, 6 का square होता है 36, और 25 होता है 625, तो 6 और ये हो गया, 42.25 meter, क्या ये सही लिखा है, तो ये अंसर आ गया, लेडर हमारी 42.25 meter लंबी, sorry, अभी तो AC square आया है, तो AC कितना आ गया है हमारा, under root, 42.25, अभी ये जो value आ जाए, ये root निकलने का एक short cut बताएं दोंगो, आता होगा आपको जरूर, कल हम पढ़ा रहें थे 12 वालों को ना, तो उसमें आ गया, तो तो उमने का, हमने की वीडियो भी बना रखी है, कोई special नहीं सब जानते हैं, लेकिन जब 12 में math पढ़ते हैं, आपको ये मालूम होता है कि shortcut आया कहां से, differential calculus में use होता है, तो जैसे ही निकालना होना, तो कैसे निकालते हैं आप, जैसे की, 42.25 ही है, तो निकालने का formula आपके पास क्या होना चाहिए बटा, कि कि किसी भी गिंती के जिसका हमें निकालना है, perfect square, उसके पास का एक गिंती ले लिजे, x, जिसका perfect square मालूम हो, उसको x बोल दीजे, तो यह हो गया, x plus delta x upon 2x, अभी क्या मतलब है, जैसे की हमें निकालना था, 42.25, तो यहाँ पर सबसे नस्दीगी जो हमारा perfect square मुझे दिख रहा है, एक ग्लांस, वो 36 दिख रहा है, ठीक है, 49 मी ले सकते हैं, हम 36 लेके चलते हैं, तो x की value ले लो, यहाँ पर कितनी, 6, 6 का मतलब है कि, under root लगा लो, x ले लो, 36, तो 36 का लोग है, तो क्या जाएगा है, 6, और यह हो जाएगा, 2 into 6, ठीक है, अब 42.5, 36 से कितना आगे, 6.25, उपर लिख दो 6.25, इडिल टैक्स का मतलब, 36 से कितना फरक है, अब इसको calculate किलो, answer मिल जाएगा, नीचे 12 आगया, तो 6 plus 6.25 upon 12, यह approximately 0.5 आ रहा है, यह दो हो गया, किसी अभी, अगर divide करेंगे, तो और सुंदर मिल जाएगा, बिलकुल काफी करीब, कुछ पल्ले बढ़ा गया, एक और लेट एक्जाम्पल, जिब बदाई रहें तो खुल के बताएग, अंदाज लगा, थोड़ा थोड़ा लगा, यह सवाल होगे हम एडिक्शनिल बता रह 29 तो काफी 20 का नंबर आ रहा है, आने को तो कोई विज़ाद किसी का भी निकाल सकते हैं, मालो जैसे आजाए 16 होता है, हम लिख देते हैं, 21 का निकालना सब्सक्राइए, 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 तो 21 में अगर आपको रूट निकालना है, तो क्या करेंगे, इसके 2 इंटू 4, बस खेल कतम हो गया, 4 प्लस 5 अपॉन 8, डिवाइट कर लो 5 को, 0.48, 2, 8 दूनी 16, अंसर आगे 4.62, कितना असान, चेकल लेते हैं, कितना था, 21 का रूट, आर आप 4.58, हम उगर बढ़ कर गया, 25 और पास में, 25 और पास में, 5 की डिफरेंस तो 4 का पड़ एगा, 4.58 आ रहा रहा है अजया है, और हम 25 ले लें, तो माइनस करना पड़ गा, तो वैलू आजाएगी याँपर कितनी 5, और यथ डिफरेंस आजाका माइनस में, तो माइनस 4 अपन, 2 इंटू 5, तो वैलू आज 6 यह अभी आ रहा था 6 2 तो यह प्रॉक्सिमेटली 4.6 आ रहा है और कैकुलेटर बताता है 4.58 बहुत करीब हैं में कोई दिक्कत नहीं 4.58 या 4.6 काफी करीब है किसी को भी निकाल सकते हैं आप देखें कितनी जल्दी निकल आता है जो करीब उसको ले लिजे जैसे माली जै आपका आगया कोई एक नमबर और ले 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 पताओ कुझ भी ले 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 जो आपके कैलकोलेशन में आता हो माली जै आ जाता है जैसे की 145 ले लो इसका रूट निकालने को आजा है ठीक तो 145 में इसके करीग कोन सा नंबर है 1244 तो यहाँ पर हो गया 12 डिफरेंस हो गया पॉस्टिम में डिफरेंस है तो 1 अपॉन 2 इन्टू 12 तो 12 प्लस 1 अपॉन 24 तो 24 को आप 1 से डिवाइड मार दीजे तो वैलू आगे 12.04 बस हो गया देखिए कितनी तेजी सा रहा है अब मैं 12 का रूट भी चेक कर लूँ अगर तो आ रहा है 12 का 12 नहीं 145 का रूट 12.04 एक और देखो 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 मालो ऐसे आजा है तुमारे काफी एप्रोक्सिमेशन है तू रूट 6 तुभाब में देखेंगे 243.32 सबोस करवा जाए इसका रूट आजाए फ़ली तकलीफ हो दुक्ती निकलने में अब 243 के करीब किसका अंडर रूट है 15,225 होता है तो 225 ही आ रहा है ना तो 225 पाड़ो तो 15 प्लस 225 चे कित्ता डिफरेंस हो गया 18 दसम लो 3 दो 2 इंटू 15 है की नहीं अब ये वैलू आप कल्कुलेट कर लो 15 प्लस 18.32 अपॉन 30 ये हो गया 00 कर मारो डिवाइट 3000 183 280 पॉइंट लगा के ये कितने मार जाएगा 63 18 करीवन 6 मोटा मोटा तो इसका अंसर आएगा 15.6 अप्रोक्सिमेटली 243 पॉइंट 32 का अंडर रूट और आगया 15 दसम लो 59 ये पंदर दसम लो छे ठीक आगया तो ये कितनी जल्दी बजा रहा देगो वना करेंगे तो लंबा पड़ेगा कुछ कुछ इंटरस्टिंग है कि नहीं है कुछ पकड़ माया आगे सवाल करते हैं ये कैसे आया ये ना ये कैसे आता जुगाड़ ये जुगाड़ आप 12 में सीखेंगे मैस वाले बच्चे इसको चाहओ तो दिमाग में रखो बड़ा आसानी से काम कर देगा लगाने के लिए रख लिया आपने इच्छी बात इसी तरिके से क्यूब रूट का भी होता है लेकिन तोला लंबा होता है किसी का भी निकाल सकते हैं तोला बड़ा होता जागा फॉमला बस यह कोशन नमबर 12 देखते हैं इन फिगर 6.50 वो फिगर बनी हुई है इस AD is perpendicular to BC AD perpendicular to BCA prove that AB square plus CD square is equal to BD square plus AC square जो यह given है उसी को बोला है मैंने ठीक अब देखें कैसे कर सकते हैं इसको from ADC ADC में हमने पाइता कर रस्तिवरम लगा दिए तो AC square यह 90 हापटरिन्यूज कौन सा होता है जो angle 90 होता उसके सामने वाला यह हापटरिन्यूज हो गया तो AC square is equal to AD square plus CD square यह लग गई पाइता कर रस्तिवरम फ्रॉम ADB ADB यह भी 90 है इसके सामने वाला यह है पटरिन्यूज तो AB square is equal to AD square plus BD square यह भी लग गई अब इन दोनों में से क्या करें हम लोग first में से second को गदा दीजे क्यों गटाने कोशिस कर रहे हैं तोकि इन दोनों में अगर आप देखेंगे गटाने में तो यह वैलू आजेगी यह देखें नंबर subtracting 1 from 2 तो यह आपका 2 लिखा हुआ है कई लोग पकड़ नहीं पाए होंगे यह equation number 2 है equation number कौन सी है 1 AC square is equal to AD square plus CD square यह हमने घटा दी इसमें से ऐसे ही गटा दो simple तो यह क्या लिखोगे AB square minus AC square AD में से AD किया कट गया और यहां बचाए BD square minus CD square अब CD इदर लियाओ AC इदर लियाओ तो यह बचाए AB square plus CD square is equal to BD square plus AC square अध्यान से देखो यह प्रूफ करना था देखो प्रूफ होगे यह जो सामने जब सवाल होते हैं तो ऐसे बड़े अराम से होते रहते हैं लेकिन आप को करने के लिए एक ही तरीका है समझने के बाद practice आप जैसे practice अच्छी कर लेंगे खुब मज़े से निकलेंगे और practice में पर कमी रहे जाएगी तो तकलीफ देंगे बरी ठीक है और भी अभी है example इसके वो भी लगाते हैं लोग example नंबर दो example और बसते हैं भी उसको भी लगाएंगे example नंबर 13 पर आते हैं example नंबर 13 देखते हैं लोग bl and cm are medians bl medians का मतलब क्या है कि CA को इसने equal part में divide कर दिया और साथ में cm यह cm इसने इसको equal parts में divide कर दिया और a b c a 90 degree a given in the question at a prove that 4 bl square very important question अटी कर लो तो 4 bl square plus cm square is equal to 5 b c square यह important question न ध्यान रखिएगा इसको करते हैं इसको हम लो यहां पर देखिए पाइथागुरस लगाई गई है BL and CM are the medians वेगरा वेगरा ठीक है सब जान चुके हैं आप from a b c a b c b c बड़ा वाला ट्रेंगिल है a b c पाइथागुरस अप्लाई करतो 90 के सामने वाला हाइपटनियूस तो यह बना b c का square is equal to a b square plus a c square कोई दिक्कत नहीं अभी यहां आ जाओ a b l में तो a b l इस पे भी तो पाइथागुरस लगा सकते हो इसके सामने वाला यह आपटनियूस तो आग्या b l square is equal to a l square plus a b square अभी एक तीसरा ट्रेंगिल यह भी बच रहा है इसमें पाइथागुरस लगा तो इसमें पाइथागुरस यह आपने लगाई यह देखो अभी निर्गानिक जुरूत नहीं पड़ी वहीं आ जाते यह देखो आप value रखते हैं यह देखे value आई थे ना b l square square to a l square plus a b square तो b l square और वहां क्या value लिखी थी बिटा a l तो half लिया a c upon 2 यह देखो a l था ना a l तो a l हो कह लिख सकते हो a c upon 2 ठी तो यहाँ पर value डाली नो ने a c upon 2 का square प्लस a b square अभी यह बन गया b l square square to a c square upon 4 plus a b square 4 ले लो l c m और cross multiply कर दिया तो 4 b l square is got to a c square plus 4 a b square ठीए यह होगी equation number two अब इसी तरह equation number triangle c m a में c m a कौंसा triangle हो गया है वही नीचे वाला जो जिसमें लगा रहे हैं लो तो cm m में लगा होगे तो cm square is equal to a m square plus a c square और फिर आप a m को change कर देंगे cm square को लिखा a c square plus a m square और a m को लिख दिया a b y 2 यह था a m यह था आपको पूरा यह a m था और यह double है तो a b y 2 लिख सकते हो ना इसको लिख दिया a b y 2 2 और इसको solve कर लिया square वगरा करके तो यह value मिल गी 4 cm square is equal to 4 a c square plus a b square अभी नमबर 3 को और नमबर 2 को add कर दिजे 4 और 4 वाले को तो 4 common आगा है b l square plus cm square is equal to 5 4 plus 15 a c square plus 45 a b square और यह प्रूव हो गया है तो यह एक important सवाल है जरूर प्रैक्टिस करना होगा ठीक है इसका एक आखरी सवाल है वो भी discuss कर लेते हैं example मतलब यह भी important है यह तो very very important लिए इसको दो बार एक्जाम में कही बार आ भी चुका है फिर आएगा ठीक अब देखें क्या बोलता है इसमें o is any point inside a rectangle a b c d एक a b c d rectangle है ओ कहीं भी एक point है कहीं भी inside अंदर prove that o b square plus o d square is equal to o a square plus o c square तो इसको करने के लिए छोटा सा construction मोन किया जो आपको दिख भी रहा होगा और यह construction क्या है कि जहाँ पर ही तो यह point o था वहाँ से एक line कीची p q जो की b c के parallel है p q is parallel to b c उसने intersect किया a b को p पर और d c को q पर ठीक है अब क्योंकि यह इसके parallel है तो अगर यह rectangle में 90 है तो यह भी 90 होगा और यह 90 है तो यह भी 90 होगा corresponding angle होगा ना दो ठीक है अब आगे देखो अब तो b p q c b p q c यह चोटा अला rectangle होगा इदर और दूसर rectangle कौन सा बन गया a p q d यह दोनो rectangle होगा ठीक है बात समय में आती है now from triangle o p b o p b इस triangle की बात कर रहे हैं यह triangle में यह 90 है ना विटा तो पाइथा करूस लगा सकते हो यह बन गया o v square is equal to b p square plus o p square ठीक है अब इस वाले में भी पाइथा करूस लगा दो इसके पोज़ेट साइक इसमें इस वाले आप इसी तरह है इस triangle स्टेंगल में लगा तो जो पोज़ेट साइट दिख रहे हैं तो यहां पर यह equation में क्या बना भीटा यह 90 बन रहा है तो बन गया o c square o q square c q square और इस वाले छोटे वाले मां जाओ तो इसमें बना दो a o square प्लस पस्पूर्ल पिस्वर्ठ कि चार बना गया है अब क्या करें हम लोग औभी स्क्वेट प्लस ओटी स्क्वेट ₹ यह कि बी स्क्वेट और ओडी स्क्वेट दिखरा है अब इन दोनों को जोड लें कि मैंуск यह OC स्कॉयर, OA स्कॉयर एक तरफ दी ना तो हम क्या करते हैं इन दुनों को जोड़ते हैं इन दुनों को घठा देंगे समय Sharp तो हमने पहले जोड़ा OB स्कॉयर PLUS OD स्कॉयर और इधर इन दनों को जोड़ा OC स्कॉयर PLUS AOA स्कॉयर यह value क्या गई BP square plus OP square plus OQ square plus OD square है ना और इसमें जोड़ा हम लोग ने तो आया OQ square plus CQ square ये फिर ये दोनो PO square plus PA square अब घटा दीजे जब घटा देगे तो OB square plus OD square minus OC square minus A square ये वालट रमाद आगा minus लेते होए यह यह इस तरफ की वेलोग पूरी कितनी आनी चीए 0 आरी नहीं आरी BP square कहीं से कुछ कट रहे गया घटाने में नीचे वाले से BP O P O P O P O square नहीं O P O Q कट रहे और PA CQ में दिक्कत आ रही है QD QD किसके उसे कट रहा है BP क्यों इक्वल है हां वोकि BP और CQ इक्वल है यहां पर रेक्टेंगल बनेंगे था ना तो यहां पर BP और CQ इक्वल हो गए थे और उपर में AP और DQ इक्वल हो गए थे रेक्टेंगल है ना तो इस वज़े से यह जब आप सट्रैक्ट करोगे माइनस तो इस O Q से यह O Q कट जाएगा और O P से यह O P कट जाएगा BP और CQ एक जैसे हैं तो यह दोनों कट जाएगे और AP और DQ जैसे हैं तो AP और DQ जैसे कट जाएगे तो यह आजाएगा 0 और यह आजाएगा O B square plus O D square minus O C square minus A O square इसको इदर ले जाओगे तो यह आजाओगे प्रूफ करना है इसको आप इदर ले जाओगे तो आप प्रूफ हो जाएगा O B square plus O D square is equal to O C square plus A O square यह तो को प्रूफ हो क्या यह समझ पाया हो यह बहुत ही important सवाल है ध्यान यह भी रखना कि यह दुनों rectangle बने rectangle तो rectangle बनने के विज़े से यह हिस्सा इसके बराबर हो गया और यह हिस्सा इसके बराबर हो गया तब कट गए ठीए तो यह जो इसके examples थे हम लोग नोंने 4 example थे जहां तक कर लिए तो next time हम लोग इसके questions को put up करेंगे और करना शुरू करेंगे Thank you